Welcome back to my YouTube channel paper hacker. आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं प्रोटीन का उपापचय, ठीक है। इससे पहले हमने प्रोटीन के बारे में पढ़ा था, ठीक है। जीवधारियों के शरीर में पाए जाने वाले प्रोटीन की संरचना और उनके महत्व का वर्णन हमने जाना था, ठीक है, जो कि क्वेश्चन नंबर आपका इलेवन था, ठीक है। क्वेश्चन नंबर कौन सा था आपका? इलेवन, ठीक है। उसी का ये बचा हुआ पार्ट है, ठीक है, प्रोटीन का उपापचय, ठीक है। वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा हो जाता है, इसलिए हमने इसको दो भागों में बांट लिया। पहले भाग में हमने पढ़ा था प्रोटीन, जीवधारियों के शरीर में पाए जाने वाले प्रोटीन की संरचना, उसका महत्व, ठीक है। अब हम बात करेंगे जो आपका प्रोटीन का उपापचय है, ठीक है। क्या है उपापचय? मीन्स मेटाबॉलिज्म ऑफ प्रोटीन, ठीक है, प्रोटीन का मेटाबॉलिज्म। मेटाबॉलिज्म की अगर हम बात करें तो ये क्या होता है आपका उपापचय, ठीक है। उपापचय मीन्स क्या होता है भाई? आपने रिडॉक्स पढ़ा होगा, क्या पढ़ा होगा? रिडॉक्स पढ़ा होगा, ठीक है। रिडॉक्स मीन्स क्या होता है? रिडॉक्स ऑक्सीडेशन और आपका क्या होता है? रिडक्शन। जब किसी अभिक्रिया में ऑक्सीडेशन और रिडक्शन एक ही समय पर होता है तो वह क्या कहलाती है आपकी? रिडॉक्स रिएक्शन कहलाती है। क्या कहलाती है? रिडॉक्स रिएक्शन। तो हमारे अंदर भी कुछ रिएक्शंस ऐसी होती हैं जिनमें ऑक्सीडेशन और अपचयन एक ही समय पर देखने को मिलता है, तो उस, उसको हम क्या कहते हैं? मेटाबॉलिज्म, ठीक है। क्या कहते हैं? मेटाबॉलिज्म ऑफ प्रोटीन। तो यहाँ पर प्रोटीन में आपको दोनों चीजें एक साथ देखने को मिल रही होंगी, क्या? ऑक्सीडेशन और रिडक्शन। एक तरफ ऑक्सीडेशन हो रहा होगा उसी मॉलिक्यूल का, दूसरी तरफ क्या हो रहा होगा? उसका रिडक्शन हो रहा होगा, ठीक है। तो मेटाबॉलिज्म मीन्स क्या हो गया आपका? मेटाबॉलिज्म, मेटाबॉलिज्म मतलब आपका रिडक्शन और ऑक्सीडेशन। तो ये आपका दो तरह में, दो भागों में आपका बंटता है, ठीक है। एक क्या होता है? एक होता है आपका कैटाबोलिक रिएक्शन, क्या होती है आपकी? कैटाबोलिज्म, ठीक है, या कैटाबोलिक रिएक्शन। दूसरी होती है आपकी एनाबॉलिक, एनाबोलिज्म, ठीक है, एनाबोलिज्म या एनाबॉलिक रिएक्शन, ठीक है। अब जो आपका एनाबोलिज्म होता है या एनाबॉलिक रिएक्शन होता है, उसमें आपका क्या होता है? वो होता है आपका अपचयन, ठीक है। क्या होता है? अपचयन। यहाँ पर क्या होगा आपका? अपचयन, ठीक है, जिसे हम क्या कहते हैं? ऑक्सीडेशन कहते हैं, ठीक है। क्या कहते हैं? ऑक्सीडेशन कहते हैं। और दूसरा आपका जो कैटाबॉलिक होता है वो क्या होता है आपका? उपचयन। क्या होता है? उपचयन, ठीक है, जिसे क्या कहते हैं? रिडक्शन कहते हैं। तो ध्यान रहेगा कि जिस अभिक्रिया में आपका ऑक्सीडेशन रिडक्शन दोनों एक ही समय पर हो रहे हों उसे क्या कहते हैं हम? उसे कहते हैं रिडॉक्स रिएक्शन, ठीक है। लेकिन यहाँ पर हम बात कर रहे हैं किसकी? प्रोटीन की, जो कि जीवधारियों के अंदर हो रही है, ठीक है। ये मेटाबॉलिक रिएक्शंस होती हैं। तो इसमें क्या प्रोटीन का हमें क्या पढ़ना है भाई? मेटाबॉलिज्म पढ़ना है, ठीक है। तो ये मेटाबॉलिज्म जो रिएक्शन है आपकी दो स्टेप में कंप्लीट होती है, कौन कौन सी? कैटाबॉलिज्म और एनाबॉलिज्म, ठीक है। एक का क्या होगा, हो रहा होगा ऑक्सीकरण होगा, तो उसी समय आपको उसी में क्या देखने को मिल रहा होगा? अपचयन देखने को मिल रहा होगा, ठीक है? ऑक्सीकरण और अपचयन, तो ये दोनों मिलके क्या बनाते हैं आपके? प्रोटीन का उपापचय कहलाता है। क्या कहलाता है? प्रोटीन का उपापचय, ठीक है। तो चलिए हम बात करते हैं प्रोटीन के उपापचय के बारे में। तो कह रहा है कि अमीनो अम्ल, क्या अमीनो एसिड जो कि आपके होते हैं, क्या होते हैं? अमीनो एसिड की यहाँ पर बात कर रहा है। वे अमीनो अम्ल बिना किसी परिवर्तन के अपने प्रारंभिक स्वरूप में विभिन्न ऊतकों कोशिकाओं को पहुंचा दिए जाते हैं। क्या होता है? अमीनो अम्ल जो होते हैं उनमें बिना किसी परिवर्तन के, मतलब उनके अंदर कोई परिवर्तन नहीं है, जिस फॉर्म में है उसी फॉर्म में वो विभिन्न ऊतकों और कोशिकाओं तक पहुंचा दिए जाते हैं, जहां इनसे प्रोटीन, एंजाइम, प्लाज्मा में प्रोटीन हार्मोन्स इत्यादि का निर्माण होता है। कहाँ? ऊतकों और कोशिकाओं में इनसे क्या बनता है? अब इनसे प्रोटीन बनेगा, एंजाइम बनेगा और क्या बनेगा? प्लाज्मा, ठीक है, प्रोटीन, एंजाइम और प्लाज्मा हार्मोन का निर्माण होता है, ठीक है। किससे होगा अभी? क्या थे आपके? अमाइनो अम्ल थे, ठीक है, क्या थे? अमाइनो अम्ल, जो उसी फॉर्म में ऊतकों और कोशिकाओं तक ट्रांसफर कर दिए जाते हैं और फिर वहां पर क्या बनता है भाई? इनसे प्रोटीन बन जाता है। अमाइनो एसिड की लंबी चेन प्रोटीन बनाती है, ठीक है, तो प्रोटीन बन जाता है, कुछ एंजाइम बन जाते हैं, ठीक है, जो रिएक्शन को कंट्रोल करते हैं, कुछ क्या बन जाते हैं? प्लाज्मा में प्रोटीन हार्मोन का निर्माण कर देते हैं, ठीक है। कह रहा है अमीनो अम्ल की अतिरिक्त मात्रा, अतिरिक्त मात्रा क्या हो जाता है? निम्न में से किसी एक विधि, किसी एक विधि द्वारा अन्य यौगिकों में बदल जाती है। निम्न, जब आपके अंदर जो क्या है अमाइनो एसिड है उसकी अगर मात्रा ज़्यादा हो जाएगी, ठीक है, अमाइनो एसिड अगर हमारे बॉडी में ज़्यादा हो जाएगा तो निम्न में से किसी एक विधि द्वारा, नीचे आपकी विधियां दे रखी हैं, तो इनमें से कोई एक विधि अपनाकर वह क्या होगा कि अन्य यौगिकों में बदल जाएगा, ठीक है, कोई और यौगिक बना लेगा, ठीक है। तो वो कौन कौन से यौगिक हैं, कौन सी विधियां हैं, उनको हम जानेंगे। तो सबसे पहले आपका दे रखा है बी एमीकरण। क्या दे रखा है? बी एमीकरण, यानी कि डी एमिनेशन। क्या है आपका? डी एमिनेशन। डी का मतलब होता है निकालना, एमिनेशन यहाँ पर अमीनो ग्रुप की बात कर रहा है, तो हम जानते हैं कि अमीनो ग्रुप को क्या करना, त्याग देना या निकाल देना, क्या कहलाएगा आपका? डी एमिनेशन कहलाएगा। चलिए देखते हैं, कह रहा है बी एमीकरण में अल्फा अमीनो अम्ल में से, अल्फा अमीनो अम्ल में से क्या होगा? अमीनो ग्रुप निकल जाता है। क्या हो जाएगा अभी? अल्फा अमीनो एसिड होगा, उसमें से अमीनो NH2 group आपका क्या हो जाएगा? बाहर चला जाएगा और अल्फा कीटो एसिड बनाएगा। अब क्या बना लेगा भाई? अल्फा कीटो एसिड बना लेगा। जहां आपका कार्बन से NH2 लगा हुआ था, NH2 लगा हुआ था, तो ये NH2 हट गया, अब क्या बन गया अभी? ये कीटो ग्रुप बन जाएगा, ठीक है, NH2 की जगह पे। तो कीटो ग्रुप का निर्माण कर ले रहा है। कह रहा है।
अतिरिक्त अमीनो अम्लों के अपचयन के लिए क्या चाहिए होगा भाई? यह क्रिया यकृत व वृक्क कोशिकाओं में होती है। किसमें होगी? यकृत हमारे लीवर या किडनी में यह रिएक्शन हमें देखने को मिलती है। कह रहा है बीएमईकरण के फलस्वरूप या बीएमईकरण के दौरान क्या होगा? NH3 आपका जो अमोनिया है वो निकल जाता है। अब यहाँ से क्या निकल जाएगा? NH3 जो है बाहर निकल जाएगा, ठीक है। कब? जब बीएमईकरण होगा डी या डीएमिनेशन होगा तब। कह रहा है जब बीएमईकरण की प्रक्रिया में ऑक्सीकारी प्रक्रिया होती है, यानी कि ये जो बीएमईकरण हो रहा है इसमें जब ऑक्सीडेशन रिएक्शन होती है तो इसे ऑक्सीकारी बीएमईकरण कहते हैं। जब इसमें, जब क्या होता है आपका जो बीएमईकरण हो रहा है, बीएमईकरण जब इसमें ऑक्सीडेशन की रिएक्शन होती है तो हम इसको क्या कहते हैं? बीएमईकरण कौन सा कौन सा होगा आपका? ऑक्सीडेटिव या ऑक्सीकरण, ऑक्सीकारी बीएमईकरण कहलाएगा आपका। कह रहा है यह प्राय ऊतक कोशिकाओं में होता है। किसमें होगा? ये आपका टिश्यूज में सामान्यतः देखा जाता है। ह्यूमंस में डीएमिनेशन एक्सेस प्रोटीन के कंजप्शन के समय होता है। जो हमारी ह्यूमन से हमारी बॉडी है, हमारे अंदर क्या होता है, जो डीमन डीएमिनेशन होता है वो कब होता है? एक्सेस प्रोटीन के कंजप्शन के समय। मतलब कि प्रोटीन की जो एक्सेस होगी या प्रोटीन अधिक मात्रा में हमारे अंदर हो जाएगी तो उसका क्या होगा? कंजप्शन होगा, ये वह खर्च होगी। क्या होगा? खर्च होगी या उसका उपयोग होगा। क्या होगा? या वह खर्च होगी या उसका उपयोग होगा, तब जाके क्या होता है हमारे अंदर डीएमिनेशन देखने को मिलता है, ठीक है। प्रोटीन अधिक मात्रा में होगी, अब उसका क्या होगा? कंजप्शन होगा, वह खर्च होगी, ठीक है, अन्य कार्यों में, या उसका क्या होगा? योग होगा, उपयोग होगा, तब जाके हमें ये डीएमिनेशन की क्रिया देखने को मिलती है। कहना बीएमीकरण एवं ऑक्सीकारी, बीएमीकरण एवं ऑक्सीकारी बीएमीकरण के फलस्वरूप, यानी कि ये आपका बीएमीकरण या ऑक्सीडेशन बीएमीकरण के दौरान पायरुवेट या एसीटेट बनता है। क्या बनता है भाई? तो याद रखना, पायरुवेट या क्या बनता है आपका? एसीटेट बनता है। कब? बीएमीकरण या ऑक्सीकारी बीएमीकरण के दौरान क्या बनेगा आपका? पायरुवेट या एसिड का फॉर्मेशन हो जाएगा। यहाँ से करा अनावश्यक अमीनो अम्ल पायरुवेट में विमीकृत हो जाते हैं। जो हमारे नॉन एसेंशियल हमारे अमाइनो एसिड होते हैं, कैसे? नॉन एसेंशियल या अनावश्यक जो हमारी बॉडी के लिए आवश्यक नहीं होते वो क्या हो जाते हैं? पायरुवेट में विमीकृत बीएमीकृत हो जाते हैं, पायरुवेट में कन्वर्ट हो जाते हैं। और कह रहा है यह ग्लूकोनियोजेनेसिस क्या होता है? ग्लूको ग्लूकोनियोजेनेसिस द्वारा ग्लाइकोजन के परिवर्तन में होकर संग्रहित हो जाता है। अब ये किसके द्वारा? ये जो आपका ग्लूकोजिनो ग्लूकोजियोनेसिस।
एंजाइम है, इसके द्वारा ये ग्लाइकोजन ग्लाइकोजन में परिवर्तित होकर क्या हो जाते हैं, संग्रहित हो जाते हैं या इकट्ठे हो जाते हैं, ठीक है। तो ये आपको इतना यहाँ तक ध्यान रखना है। इसके आगे क्या कह रहा है, अभी हमने क्या पढ़ा था, बी एमिनीकरण या डी एमिनेशन। अब दूसरा आपका क्या है, दूसरी प्रक्रिया आपकी क्या है, बी एमीकृत अमीनो अम्लों का भविष्य। क्या है, बी एमीकृत अमीनो अम्लों का भविष्य। तो इसमें क्या कह रहा है कि fate of deamination amino acids. तो ये क्या है, कह रहा है जो अमाइनो अम्लों का बी एमीकृत भाग या तो एसिटिल कोएंजाइम में बदलकर, किसमें, या तो एसिटिल कोएंजाइम में बदलकर साइट्रिक एसिड में प्रवेश करने पर ऑक्सीकृत होकर ऊर्जा उत्पन्न करता है। क्या करता है, जो आपका साइट्रिक एसिड है या क्रेब चक्र है उसमें प्रवेश करने से पहले क्या करेगा, ये ऑक्सीकृत होकर ऊर्जा हमें एटीपी के फॉर्म में दे देता है, ठीक है। अथवा फिर ग्लाइकोजन के रूप में संग्रहित कर लिया जाता है। अब देखो ऊपर भी हमारा क्या बना था ग्लाइकोजन, और इसमें भी क्या बन रहा है आपका ग्लाइकोजन बन रहा है, ठीक है। क्या बन रहा है, ग्लाइकोजन बन रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर दोनों दोनों स्टेप में क्या बन रहा है, ग्लाइकोजन की फॉर्म में ये क्या हो जाता है, संग्रहित कर लिया जाता है, स्टोर कर लिया जाता है। तो दूसरा आपका क्या है, अमोनिया का भविष्य, ठीक है। अभी क्या था आपका बीएमीकृत अमीनो अम्लों का भविष्य, अब क्या है आपका अमोनिया का भविष्य, यानी कि फैट ऑफ अमोनिया। तो अमोनिया का भविष्य क्या होता है, कह रहा है बीएमीकरण के समय जब आपका डीएमिनेशन होगा तो उत्पन्न अमोनिया यूरिया या अमोनिया यौगिकों में बदल जाती है, ठीक है। क्या होगा, जब बीएमीकरण होगा तो उस समय जो उत्पन्न अमोनिया होगी आपकी NH3 होगी, वो या तो यूरिया में बदल जाएगी या अमोनियम यौगिकों में बदल जाएगी। किसमें, NH4 में आपकी या तो बदल जाएगी, ठीक है, या NH3 urea में बदल जाएगी या अमोनियम यौगिकों में आपकी बदल जाएगी, ठीक है। तो वो किस तरह से होता है आपका, देखिए यहाँ पर दे रखा है आपको नंबर एक, कह रहा है ऑर्निथीन चक्र। क्या है, ऑर्निथीन चक्र। क्या कहते हैं इसको, ऑर्निथीन चक्र या क्रेब का ऑर्निथीन चक्र, ठीक है। इसको दो नामों से याद रखना है, क्रेब का ऑर्निथीन चक्र भी कहलाता है या इसको कहते हैं ऑर्निथीन चक्र। ये क्रेब ने ही दिया था, ठीक है। किसने दिया था, क्रेब नाम के वैज्ञानिक थे, उन्होंने दिया था। तो हम बात करते हैं कि जो ऑर्निथीन चक्र होता है या क्रेब ऑर्निथीन चक्र होता है, इसमें क्या होगा आपका, तो कह रहा है इस प्रक्रिया में, इस प्रक्रिया द्वारा ऑर्थिनीन अमीनो अम्लों सिट्रिन क्या होता है, जो आपका ऑर्थिनीन होता है वो कहाँ पहुंच जाएगा आपका अमीनो एसिड, किसमें, सिट्रुलिन में बदल जाता है।
जो हमने क्या पढ़ा था, जो आपका क्रेब साइकिल है, ठीक है, या क्रेब का ऑर्थिनिन चक्र है, इसमें क्या है आपका, इसमें क्या लिखा है, ये कह रहा है कि आपका इसमें जो अमीनो एसिड होता है, क्या होता है, अमीनो एसिड होता है, वो किसमें बदल जाएगा, सिट्रुलिन में बदल जाता है। किसमें बदल जाता है आपका, सिट्रुलिन में कन्वर्ट हो जाता है। किस तरह से होगा, इस चक्र में यूरिया बनता है, क्या बनता है, और यूरिया बनेगा, जो वृक्कों द्वारा मूत्र के रूप में बाहर निकाल दिया जाता है। और इसी स्टेप में आपका इसी चक्र में क्या बनता है, यूरिया बनता है, जो हमारे मूत्र के द्वारा जो है बाहर निकाल दिया जाता है, ठीक है, याद रहेगा। पहले क्या था आपका, ऑर्थिनिन अमीनो अम्ल सिट्रुलिन में बदल गया, अब क्या बन गया, इसी में यूरिया बन गया, जो कहाँ पहुंच गया, वृक्कों द्वारा या किडनियों द्वारा हमारे मूत्र के जरिए बाहर निकाल दिया जाता है। कह रहे यूरिया का निर्माण यकृत की माइटोकॉन्ड्रिया में होता है। इंपॉर्टेंट फैक्ट है, यूरिया का जो निर्माण होता है वो कहाँ होता है आपका, वो आपका होता है लीवर, यानी कि यकृत की माइटोकॉन्ड्रिया, किसकी, लीवर की माइटोकॉन्ड्रिया में होता है, माइटोकॉन्ड्रिया, ठीक है। तो माइटोकॉन्ड्रिया में क्या होता है, लीवर की माइटोकॉन्ड्रिया में क्या होता है भाई, यूरिया का निर्माण होता है, जो कि किडनी के थ्रू बाहर निकाल दिया जाता है, ठीक है। कह रहा ornithine, O R N I, ornithine लिखा है, ऑर्निथिन साइकिल का उद्देश्य टॉक्सिक अमोनिया को बाहर निकालना होता है। ये जो आपको पूरा ऑर्निथिन साइकिल दिख रहा है और ऑर्निथिन चक्र दिख रहा है, इसका मेन मोटो क्या है कि हमारे शरीर के अंदर जो अमोनिया बनता है, जो टॉक्सिक अमोनिया बनता है, ठीक है, या विषैला अमोनिया बनता है, उसको शरीर से बाहर निकाल देना, ठीक है। यही क्या है इसका मुख्य काम है, किसका, क्रेब का ऑर्निथिन चक्र, ठीक है, या ऑर्निथिन चक्र का। सेकंड इसमें क्या कह रहा है, अभी हम इसको चक्र को देखेंगे, ठीक है, पहले आप यहाँ पर देख लो। अमोनिया यौगिकों का निर्माण, अमोनिया यौगिकों का निर्माण किस तरह से होता है, तो अब पहले आप थोड़ा चित्र को देख लो, मैं चाहूंगा थोड़ा आप इस साइकिल को देख लो, उसके बाद जो है अमोनिया अम्लों का निर्माण करेंगे, ठीक है, अमोनिया यौगिकों का निर्माण करेंगे। तो यहाँ पर जो आपको ऑर्थिनिन दिखाई दे रहा है, क्या <clears throat> जो आपको ऑर्थिनिन दिखाई दे रहा है, और इसी में क्या है आपका स्टेप यहीं से शुरू होगा, ठीक है, ऑर्थिनिन चक्र। अब जो ऑर्थिनिन दिखाई दे रहा है इसमें हमने क्या डाल दिया, अभी NH3 डाल दिया, क्या है NH3 plus CO2, NH3 और CO2 हमने इसमें ऐड कर दिया है। तो इससे ये दोनों चीज NH3, CO2 और आपका ऑर्निथिन, ये तीनों मिलकर क्या बना लेंगे, ये तीनों मिलकर आपके कार्बोनिल फास्फेट बनाते हैं। ये तीनों मिलकर आपके क्या बन, क्या करते हैं, यहाँ पर आपका बनता है कार्बोनिल, कार्बोमिल, कार्बोमाइल फास्फेट।
कार्बोमाइल फास्फेट का निर्माण हो जाता है यहाँ पर, ठीक है। ये तीनों मिलके क्या बनाते हैं आपके कार्बोमाइल फास्फेट का निर्माण कर लेते हैं, ठीक है। अब जो आपका कार्बोमाइल फास्फेट है, क्या है, कार्बोमाइल फास्फेट है, ये आपका सिट्रुलिन में बदल जाता है। किसमें बदल जाता है, सिट्रुलिन में ये आपका अब कन्वर्ट हो जाएगा और क्या निकल जाएगा, ये कहाँ से वाटर मॉलिक्यूल जो है आपका बाहर निकल जाएगा और ये किसमें बदल जाएगा, आपका सिट्रुलिन में बदल जाएगा। अब देखो सिट्रुलिन क्या करता है, सिट्रुलिन क्या बनाता है आपका एस्पार्टिक एसिड। यहाँ से क्या बनता है आपका एस्पार्टिक, एस्पार्टेट बनता है, ठीक है, एस्पार्टेट बनता है, जो कि एस्पार्टेट क्या कर देगा, करता है NH3 और H2O इनके साथ मिलकर, इनके साथ मिलकर क्या बनाता है आपका आर्जिनिन बनाता है। क्या बनाता है, आर्जिनिन का फॉर्मेशन करता है, ठीक है। क्या करता है, आर्जिनिन का फॉर्मेशन करता है। अब इसके बाद क्या होता है, इसके बाद जब आप आगे बढ़ोगे तो यहाँ से कुछ जल की मात्रा निकल जाती है और आपका यूरिया बाहर निकल जाता है। क्या बन जाता है आपका यूरिया आपका यहाँ से निकल गया और कुछ जो जल था इसमें आर्जिनिन में वो क्या हो गया, वो बाहर हट गया। अब ये दोबारा से ये रिएक्शन फिर होती रहती है, ठीक है। अब ये रिएक्शन दोबारा से आपकी होती रहती है, इसीलिए इसको कहते हैं साइकिल या चक्र, ठीक है। ये रिएक्शन फर्दर आगे चलती रहती है, तो हम इसको <clears throat> urea cycle भी कहते हैं। क्या कहते हैं, यूरिया साइकिल भी कहते हैं, ठीक है। यूरिया साइकिल के नाम से भी हम इसको जानते हैं, ठीक है, याद रहेगा ना। तो इसमें कुल मिला के पांच स्टेप होती हैं, जिनमें से आपकी पहली और दूसरी, पहली और दूसरी आपकी लीवर के माइटोकॉन्ड्रिया में होती है। कहाँ होती है, लीवर के माइटोकॉन्ड्रिया में। कुल स्टेप कितनी है, फाइव स्टेप रिएक्शन होती है ये, जिसमें से आपका फर्स्ट और सेकंड कहाँ होता है, लीवर के माइटोकॉन्ड्रिया में होता है। किसमें होता है, लीवर के माइटोकॉन्ड्रिया में। बकाया जो आपका बचा थर्ड फोर्थ फिफ्थ, ये आपके कहाँ होंगे, ये आपके होते हैं साइटोसोम में। किसमें होते हैं, साइटोसोल में होते हैं, ठीक है। किसमें, साइटोसोल में ये आपकी स्टेप अकर करती हैं, ठीक है। तो ये हो गया आपका चक्र। ये अच्छे से आप बनाना सीख लेना, ठीक है। जब बनाओगे जब भी आपको नंबर मिलेंगे। बनाने में कुछ है नहीं, बस आपको क्या रखना है, ऑर्थिलिन, ऑर्थिनिन याद, ऑर्निथिन याद रखना है। इसमें क्या मिला दिया, एन एच थ्री और सी ओ टू। जब N H three C O two मिला दिया तो यहाँ पर क्या बना था आपका, कार्बोनिल फास्फेट बना था, जो कि सिट्रुलिन बना रहा था। सिट्रुलिन क्या बना रहा था आपका, क्या बना रहा था, क्या बना रहा था यहाँ पर देखो जरा, क्या बना रहा था, एस्पार्टेट बना रहा था। क्या बना रहा था, एस्पार्टेट, ठीक है, जो कि एन एच थ्री और एच टू ओ के साथ दोबारा क्या बना रहा था, आर्जिनिन। अब आर्जिनिन आगे बढ़ेगा, यूरिया को बाहर निकाल देगा, जो जो वाटर होगा उसको रिमूव कर देगा और दोबारा से क्या बन जाएगा आपका, ऑर्निथिन बन जाएगा और ये साइकिल आपकी दोबारा से चलती रहेगी, ठीक है। तो इसलिए इसको कहते हैं चक्र, साइकिल। अब दूसरा आपसे बी कह रहा है।
अमोनिया यौगिकों का निर्माण। अब जो आपका अमोनिया यौगिक होते हैं उनका निर्माण किस तरह से होता है वो बताना है। कह रहा है कि विअमीकरण के समय बनी हुई कुछ अमोनिया अमोनियम आयन बनाती हैं। अभी आपका जो विअमीकरण होता है या डीएमिनेशन होता है उसमें आपका क्या निकलता है, अमोनिया आयन में बदल जाता है, ठीक है। विअमीकरण के समय कुछ अमोनिया अमोनियम आयन बनाते हैं, उसमें जो कुछ आपकी अमोनिया निकलेगी वो क्या कर लेती है, अमोनियम आयन, यानी कि NH3 फिर NH4 plus, क्या NH4 plus ammonium ion का फॉर्मेशन करती है, जो अमोनियम यौगिकों के रूप में उत्सर्जित हो जाते हैं, ठीक है, जो इसी फॉर्म में बाहर निकल जाते हैं, किस फॉर्म में, अमोनियम यौगिक, ठीक है, NH4 plus. अब आपका आ गया बी, ठीक है, कह रहा है ट्रांसएमिनेशन, ठीक है, क्या है आपका ट्रांसएमिनेशन। इसमें ए में हमने क्या पढ़ा था, डीएमिनेशन या बी एमिनीकरण, ठीक है। ए में क्या पढ़ा था आपने, ए में पढ़ा था हमने डीएमिनेशन, एमिनेशन। अब आपका है बी, ठीक है, ट्रांसएमिनेशन, क्या है आपका ट्रांसएमिनेशन। इसमें क्या होगा, कह रहा है ट्रांसएमिनेशन में दाता अमीनो अम्ल से, किससे, दाता अमीनो अम्ल मतलब कि देने वाला, कोई भी देने वाला हो उसको हम कहते हैं डोनर, या दाता अमीनो अम्ल से ग्राही कीटो एसिड अमीनो ग्रुप को ग्रहण करके एक नया अमीनो एसिड बनाता है। अब यहाँ पर क्या क्या रहा, जो ट्रांसएमिनेशन होता है उसमें क्या होता है, ट्रांस मतलब परिवर्तन, एक फॉर्म से दूसरी फॉर्म में बदलना। तो इसमें क्या होता है, जो आपका दाता अमीनो होता है, दाता अमीनो अम्ल होता है मतलब देता है, और दूसरा क्या होता है, ग्राही कीटो एसिड अमीनो ग्रुप को ग्रहण कर लेता है, जो आपका दाता होता है, ठीक है, दाता हिंदी में लिख लो, दाता, ये क्या करता है, दाता क्या करेगा, दूसरा क्या होगा आपका ग्राही कीटो एसिड, तो ग्राही कीटो एसिड होगा, ठीक है। तो ये दाता क्या करेगा, NH2 को, किसको, NH2 को, ठीक है, अमीनो ग्रुप को ग्रहण कर लेता है, कौन, ग्राही कीटो एसिड, क्या करता है, NH2 को ग्रहण कर लेता है और एक नया अमीनो एसिड का फॉर्मेशन कर देता है। अब यहाँ पर क्या बन जाएगा आपका C double O, C double bond O की जगह पे क्या हो जाएगा, CNH2, और एक इस तरह से एक आपके नए अमीनो एसिड का फॉर्मेशन हो जाएगा, ठीक है, क्या हो जाएगा, नए अमीनो एसिड का फॉर्मेशन हो जाता है। कह रहा है इस प्रक्रिया को ट्रांसएमिनेशन कहते हैं। क्या कहते हैं, ट्रांसएमिनेशन, यानी कि जो आपका NH2 है वो कहाँ जा रहा है, दूसरे ग्रुप पे, ठीक है, जो दूसरा ग्राही है कीटो एसिड उस पर आपका NH2 group जा रहा है और क्या बना रहा है वो, ये ग्रहण करके एक नया अमीनो एसिड बना रहा है। इसी प्रक्रिया को हम क्या कहते हैं, ट्रांसएमिनेशन कहते हैं। क्या कहते हैं, ट्रांसएमिनेशन कहते हैं। NH2 group का एक जगह एक मॉलिक्यूल से दूसरे मॉलिक्यूल पर ट्रांसफर होना, या कह रहा है अपचायक एमिनेशन या रिडक्टिव एमिनेशन भी कहते हैं। क्या कहते हैं, अपचायक या रिडक्टिव एनिमेशन भी इसको कहते हैं, ठीक है।
यह प्रक्रिया ट्रांस ट्रांस अमाइनेज, ठीक है, क्या है आपका ट्रांस अमाइनेज या आपका क्या है अमाइनो ट्रांसफरेज, ये आपके दो एंजाइम है, ट्रांस अमाइनेज या ट्रांसफरेज, अमाइनो ट्रांसफरेज एंजाइम की उपस्थिति में होती है, ठीक है। जो NH2 group है वो CO के जब कीटो अमाइनो एसिड के स्थान पर जाएगा तो यहाँ पर आपका एंजाइम कौन सा होगा, आपका एंजाइम होगा ट्रांसएमिनेज या आपका एमिनो ट्रांसफरेज, ठीक है। इसी उपस्थिति में ये प्रक्रिया आपकी होगी, कौन सी, ट्रांस एमिनेशन। उदाहरण के लिए कह रहा है alpha keto glutaric, alpha keto glutaric नहीं होता, ग्लूटेरिक होता है, ठीक है, keto glutaric, alpha keto glutaric acid, keto G L U, ठीक है, अल्फा कीटो ग्लूटेरिक एसिड अमोनिया को ग्रहण करके, अब ये क्या करेगा, अमोनिया को ग्रहण करेगा और क्या क्या बना देगा आपका ग्लूटामिक एसिड। तो अल्फा कीटो ग्लूटेरिक एसिड क्या कर रहा है, NH3 को ग्रहण कर रहा है और क्या बना रहा है आपका ग्लूटामिक एसिड का फॉर्मेशन कर रहा है, ठीक है। कौन, alpha keto glutaric acid NH3 को ग्रहण करके क्या बना रहा है आपका ग्लूटामिक एसिड बनाता है। इस प्रक्रिया में आपका TPNH क्या है, TPNH अपचायक कारक है। ये कैसा है आपका, एक अपचायक कारक है या रिडक्टिव फैक्टर, फैक्टर है। तथा NH3 क्या है, इसमें जो आपका NH3 है ये कैसा है, नाइट्रोजन स्रोत का कार्य करता है। NH3 किसके तरह कार्य करता है, नाइट्रोजन स्रोत की, स्रोत की तरह, यानी कि ये नाइट्रोजन प्रदान करेगा इस वाले कंपाउंड को, ठीक है, जो कि आपका क्या है अल्फा कीटो ग्लूटेरिक एसिड। और ट्रांस एमिनेशन के प्रोडक्ट एलेनिन और एस्पार्टेट या आपका ग्लूटामाइट हो सकता है, क्या हो सकता है, ग्लूटामेट हो सकता है, ठीक है। जो ट्रांस एमिनेशन होगा उसमें प्रोडक्ट आपका क्या हो सकता है, या तो आपका एलेनिन हो सकता है या आपका एस्पार्ट, एस्पार्ट हो सकता है, एस्पार्टेट, या आपका क्या हो सकता है, ग्लूटामेट हो सकता है, ठीक है। तो इनमें से कोई भी आपका एक प्रोडक्ट बन सकता है कब, ट्रांस एमिनेशन के दौरान, ठीक है। तो यहाँ पर हम देखते हैं ट्रांस एमिनेशन किस तरह से हो रहा है। ये आपका कोई मॉलिक्यूल दे रखा है जिसका नाम क्या है, अल्फा कीटो ग्लूटारिक एसिड। क्या है, अल्फा कीटो, यानी कि ये आपका फर्स्ट कार्बन है, ये सेकंड कार्बन है, ये थर्ड, ये आपका फोर्थ और ये आपका फिफ्थ। तो जिस कार्बन पे आपका कोई फंक्शनल ग्रुप लगा होता है उस कार्बन के पड़ोस वाले कार्बन को हम अल्फा कहते हैं। क्या कहते हैं, अल्फा। इस वाले पे आपका फंक्शनल ग्रुप लगा हुआ है, एफजी लगा हुआ है, तो इसका पड़ोस वाला कार्बन ये है, तो इसको हमने क्या कह दिया, अल्फा। और अल्फा पे क्या है आपका कीटो ग्रुप लगा हुआ है। क्या लगा हुआ है, कीटो ग्रुप लगा हुआ है, इसलिए क्या हो जाएगा ये अल्फा कीटो ग्लूटेरिक एसिड। क्या हो जाएगा, अल्फा कीटो ग्लूटेरिक एसिड। अब यहाँ पर आपका NH3 है जो कि किसकी तरह काम करेगा, ये नाइट्रोजन प्रदान करेगा, और ये आपका किसकी तरह काम करेगा, ये आपका अपचायक कारक की तरह काम करेगा। अब क्या होगा, यहाँ पर होगा क्या, ये नाइट्रोजन देगा, ठीक है। अब नाइट्रोजन देगा, ठीक है, तो किस फॉर्म में देगा, NH2 form में देगा। और यहाँ पर क्या रह गया आपका, हाइड्रोजन रह गया। तो ये NH2 कहाँ लग जाएगा, यहाँ लग जाएगा और ऑक्सीजन बाहर निकल जाएगा, ठीक है। तो NH2 आपका कहाँ लग गया, अल्फा पोजीशन पे क्या लग गया आपका, NH2 लग गया, और आपका पूरा मॉलिक्यूल ज्यों का त्यों है, ठीक है। और क्या यहाँ से NH2 से NH2 लग गया और एक हाइड्रोजन इसका साथ में निकल गया, ठीक है, इसके साथ में एक हाइड्रोजन और निकल गया और वो क्या बना लेगा आपका, जल बना लेगा, और H2O बाहर निकल जाएगा आपका, और T P N. अब यहाँ से जो आपका H इसमें था, ये वाला आपका H कहाँ चला जाएगा, इस वाले ऑक्सीजन के साथ में, ठीक है। ये भी NH3 है, क्या है, NH3 है, तो एक हाइड्रोजन तो यहाँ से बचेगा, तो एक हाइड्रोजन यहाँ से आ गया, कितने हाइड्रोजन हो गए, दो, और एक ऑक्सीजन आपके यहाँ से आ गया, तो क्या बन गया H2 और O, तो ये मॉलिक्यूल निकल जाएगा। तो ये क्या करेगा आपका अपचायक, ठीक है। अपचायक में क्या होता है, हाइड्रोजन का जुड़ना, ठीक है, क्या हो रहा है, तो ये अपचयन की तरह, अपचायक की तरह कार्य करेगा, जो कि हाइड्रोजन को जोड़ रहा है, ठीक है, हाइड्रोजन अप, अपनी तरफ से दे रहा है। तो यहाँ पर क्या हो गया भाई, ये आपका H2 और ये क्या रह गया आपका TPN रह गया, और ये बन क्या जाएगा आपका ग्लूटामिक एसिड। क्या बन गया आपका ग्लूटामिक एसिड, किससे बन गया, अल्फा कीटो ग्लूटारिक एसिड। जब इसकी NH3 और TPNH से रिएक्शन की थी, जहां पर NH3 क्या कर रहा था, नाइट्रोजन सोर्स का कार्य कर रहा था, और TPNH क्या कर रहा है आपका उपापचयक अपचायक की तरह कार्य कर रहा है, ठीक है, जो हाइड्रोजन प्रदान करेगा, और क्या बन जाएगा आपका ग्लूटामिक एसिड H2O और TPN, ठीक है। तो ये यहाँ से आपका प्रोडक्ट जो है बन जाएगा। नेक्स्ट कह रहा है ट्रांसएमिनेशन के समय, जब ट्रांसएमिनेशन होता है यानी कि NH2 का जब ट्रांस ट्रांसफॉर्मेशन होता है एक जगह से दूसरी जगह, तो कह रहा है दाता एमिनो अम्ल, क्या होगा ट्रांसफॉर्मेशन के समय दाता एमिनो अम्ल जो क्या करेगा NH2 को देगा, उसको कहते हैं दाता एमिनो अम्ल, कीटो एसिड में बदल जाता है। जो आपका दाता एमिनो एसिड होता है, मान लो इस कार्बन से क्या लग, इस कार्बन से क्या लगा हुआ है आपका NH2, क्या लगा हुआ है NH2, और ये आपका क्या है दाता एसिड, दाता अमीनो एसिड है। तो ये NH2 को अगर दे रहा है, क्या कर रहा है NH2 को दे रहा है, तो यहाँ से NH2 निकल जाएगा और ये कार्बन पे क्या आ जाएगा सी डबल बॉन्ड हो, और ये किसमें बदल जाएगा कीटो एसिड में बदल जाता है, ठीक है, यही होता है कीटो एसिड में बदल जाएगा। तथा जो ग्राही होगा जो इसको रिसीव करेगा कीटो एसिड एमिनो अम्ल में बदल जाता है, और जो पहले आपका यहाँ सी डबल बॉन्ड ओ रहा होगा वो अब आपका NH2 में बदल जाएगा, ठीक है। तो यही ये क्या रहता है।
ये प्रक्रिया चलती रहती है। कह रहा है इस अभिक्रिया में विटामिन बी सिक्स या pyridoxal, vitamin B six pyridoxal phosphate या पायरिडॉक्सिन, पायरी, पायरिडॉक्सिन एक कोएंजाइम का कार्य करते हैं। इनमें से कोई भी आपका एक कोएंजाइम या सहकारक की तरह कार्य करेगा। किसमें से? विटामिन बी सिक्स या आपका क्या है, साइरिडॉक्सल या साइरिडॉक्सल फास्फेट या आपका पायरिडॉक्सिन, ठीक है, इनमें से कोई भी एक आपका कोएंजाइम की तरह कार्य करेगा। तो अब हम यहाँ पर देखते हैं कि कौन ग्राही है और कौन दाता है, ठीक है, कौन ग्राही है और कौन दाता है। ये आपका क्या होगा, ग्लूटामिक एसिड, ठीक है, क्या है आपका ग्लूटामिक एसिड। फर्स्ट कार्बन, दो, थर्ड, फोर्थ और फिर पांच कार्बन है। अब देखो पांच कार्बन है, ग्लूटारिक एसिड है। ग्लूटारिक एसिड कन्वर्ट हो रहा है आपका किसमें, पायरुविक एसिड में। किसमें कन्वर्ट हो रहा है अभी आपका, ये आपका बना रहा है sorry glutaric acid plus pyruvic acid, इन दोनों को क्या कर दिया, जोड़ दिया गया, यानी कि आपस में रिएक्शन करवा दी गई है, तो बनेगा क्या। अब यहाँ पर क्या है आपका कीटो ग्रुप है, यहाँ पर क्या है आपका कीटो ग्रुप है, और यहाँ पर क्या है आपका अमाइनो ग्रुप है, क्या है अमाइनो ग्रुप। तो ये किसकी तरह कार्य करेगा, मान लो दाता की तरह कार्य करेगा, ये किसकी तरह कार्य करेगा, मान लो ग्राही की तरह कार्य करेगा। तो जो ग्लूटारिक एसिड है इस पे एन एच टू ग्रुप लगा हुआ है, तो इसी का ट्रांसफर करना है, वे ट्रांसफॉर्मेशन, तो इसी का ट्रांसफर यहाँ से कहाँ होगा, यहाँ, और क्या बना लेगा, यहाँ पर एन एच टू आ जाएगा, और ये जो ऑक्सीजन लगा हुआ है वो आपका यहाँ आ जाएगा। तो क्या है, जो आपका एन एच टू है या अमाइन है वो किसमें बदल जाएगा आपका कीटो एसिड में, और जो आपका कीटो एसिड है वो किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, अमाइनो एसिड में हो जाएगा, ठीक है, समझ आ गया। तो यहाँ पर एन एच टू है, ये एन एच टू कहाँ चला जाएगा, इस कार्बन पे, ये ऑक्सीजन कहाँ जाएगा, इस वाले कार्बन पे, ठीक है। तो अल्फा कीटो ग्लूटारिक बन जाएगा, क्या बन जाएगा अभी, अल्फा, ठीक है। फर्स्ट का इस कार्बन, जिस कार्बन पे C double O H group लगा हो उसके पड़ोस वाले कार्बन को अल्फा कार्बन कहते हैं, क्या कहते हैं, अल्फा कार्बन। तो अल्फा पे अब क्या आ गया, अल्फा कार्बन पे डबल बॉन्ड ऑक्सीजन आ गया, क्या आ गया, डबल बॉन्ड ऑक्सीजन, और क्या हो जाएगा, alpha keto glutamic acid, alpha keto glutamic acid हो गया। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो इस पे क्या बन जाएगा, एन एच टू, तो यहाँ पर क्या लग जाएगा आपका एन एच टू, कुछ इस तरह से, इसे कहते हैं एलेनिन, क्या कहते हैं इसको, एलेनिन कहते हैं, ठीक है। तो ये क्या हो गया आपका प्रोडक्ट बन गया, ठीक है, एलेनिन, और एक क्या बन गया आपका अल्फा कीटो ग्लूटामिक एसिड, ठीक है। तो ये हो गया आपका ट्रांसफॉर्मेशन। कह रहा है ट्रांसफर ट्रांसएमिनेशन का एक specific example, transamination of alanine to किसमें, Make pyruvic acid and glutamic acid. अगर हम बात करें ट्रांसएमिनेशन की, किसकी? ट्रांसएमिनेशन की अगर हम बात करें तो ये कह रहा है कि स्पेसिफिक एग्जाम्पल है ट्रांसएमिनेशन का। ये ट्रांसएमिनेशन क्या करता है? जो एलिनिन होता है, एलेनिन होता है उसको क्या कर देता है? पायरुविक एसिड में कन्वर्ट कर देता है या ग्लूटामिक एसिड में कन्वर्ट कर देता है, ठीक है। कौन? एलेनिन पायरुविक एसिड या ग्लूटामिक एसिड में ये कन्वर्ट आपका कर देता है। कह रहा है ट्रांसएमिनेशन मुख्य रूप से यकृत में होने के साथ साथ, मुख्य रूप से यकृत में होने के साथ साथ आपकी कहाँ पाई जाती है, कहाँ होती है? किडनी में या वृक्क में या मस्तिष्क व हृदय में भी ये होता है, ठीक है। जो आपका ट्रांसएमिनेशन है वो मोस्टली आपके हार्ट, किडनी में, यकृत, लीवर में तो होता ही होता है, साथ ही कहाँ होगा आपका? किडनी में होगा और आपके हार्ट में होगा और आपके मस्तिष्क में होगा, ठीक है। यहाँ पर भी ये होता है ट्रांसएमिनेशन। सी अगर हम बात करें तो कह रहा है बी कार्बोक्सिलीकरण। क्या कह रहा है? बी कार्बोक्सिलीकरण या डी कार्बोक्सिलेशन। इसमें क्या होगा? CO2, D कार्बोक्सिलीकरण मतलब CO2 बाहर निकलना, ठीक है, कार्बन डाइऑक्साइड का बाहर निकलना। कह रहा है इस प्रक्रिया में अमीनो एसिड से या अमीनो अम्ल से सी डबल ओ एच ग्रुप निकल जाता है, सी डबल ओ एच ग्रुप निकल जाता है और CO2 उत्पन्न होती है। सी डबल ओ एच क्या करता है? यहाँ से CO2 को बाहर निकाल देता है, ठीक है, अमीनो एसिड का कार्बोक्सिलिक ग्रुप। यह अभिक्रिया डी कार्बोक्सिलेज, क्या डी कार्बोक्सिलेज एंजाइम की उपस्थिति में होती है। जब CO2 निकलता है तो एंजाइम कौन सा होगा वहां पर? डी कार्बोक्सिलेज, ठीक है, याद रहेगा ना, डी कार्बोक्सिलेज। कह रहा है विटामिन बी सिक्स या पायरिडॉक्सिन, इसमें से कोई एक सहकारक का कार्य करता है। विटामिन बी सिक्स हो या आपका पायरिडॉक्सिन हो, इनमें से कोई एक आपका कोफैक्टर या सहकारक की तरह कार्य करेगा। कह रहा है कार्बोक्सिलेशन एक कंप्लीट रिवर्सिबल प्रोसेस है। ये क्या है? एक कंप्लीट रिवर्सिबल, यानी कि ये दोनों स्टेप में आपकी चल सकती है, ठीक है। ये आपका फॉरवर्ड डायरेक्शन में हो सकता है और बैकवर्ड डायरेक्शन में हो सकता है, ठीक है। रिवर्सिबल है, कैसा है? रिवर्सिबल, यानी कि निकल जाएगा और आके दूसरी तरफ से जुड़ भी जाएगा, ठीक है, निकल जाएगा और जैसा था वैसा ही आके लग जाएगा। तो ये होती है आपकी रिवर्सिबल, जो दोनों डायरेक्शन में अकर कर सके या दोनों डायरेक्शन में चल सके, ठीक है, बैकवर्ड और फॉरवर्ड। यह है प्लांट में फोटोसिंथेसिस में भी रोल प्ले करता है, ठीक है। क्या प्लांट्स में फोटोसिंथेसिस में भी ये आपका रोल प्ले करता है, ठीक है। कौन सा? बी कार्बोक्सिलेशन। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो ये आपका क्या है? ये आपका कोई एक मॉलिक्यूल दे रखा है, ठीक है। क्या है आपका? एक मॉलिक्यूल है जो कि हिस्टीन है, ठीक है। हिस्टीन क्या है? अमाइनो एसिड है। क्या है ये? हिस्टीन एक अमाइनो एसिड है। क्या है? हिस्टीन आपका एक अमाइनो एसिड है। अच्छा।
अमाइनो एसिड है, इस पे क्या लगा हुआ है, ये जो एक ग्रुप लगा हुआ है, ये कौन सा ग्रुप लगा हुआ है, अमाइनो ग्रुप, ठीक है। क्या लगा हुआ है, अमाइनो ग्रुप। ये आपका कौन सा है, कार्बोक्सिलिक ग्रुप, कार्बोक्सिलिक ग्रुप लगा हुआ है। और ये जो आपको नीचे ये वाला ग्रुप दिखाई दे रहा है, ये आपका ग्रुप है इमिडाजोल। क्या है, I M I D A Z O L E, imidazole group. क्या है आपका, इमिडाजोल ग्रुप है। तो हिस्टिडीन में क्या है, हिस्टिडीन एक आपका क्या है, एसिटिक एसिड है। आ, क्या है आपका, एसिटिक एसिड नहीं, अमाइनो एसिड है। क्या है आपका, अमाइनो एसिड है, जिसमें क्या होता है आपका एक अमाइनो, अमाइनो ग्रुप लगा रहता है, एक कार्बोक्सिलिक ग्रुप लगा रहता है, और एक क्या लगा रहता है आपका, इमिडाजोल लगा रहता है, ठीक है। क्या लगा रहेगा आपका, इमिडाजोल लगा रहेगा। अब ये क्या होगा, अब इसमें होगा क्या, अब हम पढ़ क्या रहे हैं भाई, डीकार्बोक्सिलेशन। क्या पढ़ रहे हैं, डीकार्बोक्सिलेशन। तो भाई सीधी सीधी बात है, यहाँ पर क्या निकलेगा, CO2 जो है बाहर निकल जाएगा। क्या निकल जाएगा, CO2 कार्बोक्सिलिक ग्रुप से CO2 बाहर निकल जाएगा। तो CO2 बाहर कैसे निकलेगा भाई, यहाँ पर क्या है आपका NH2 है, और यहाँ पर क्या है सी डबल ओ एच है। तो यहाँ का ये जो सी डबल ओ है, क्या है, सी डबल ओ है, यहाँ से आपका CO2 बाहर, सी डबल ओ आपका बाहर निकल जाएगा। और होगा क्या, जब ये बॉन्ड टूटेगा, क्या होगा, जब ये बॉन्ड टूटेगा तो हाइड्रोजन जाके कहाँ पहुंच जाएगा आपका, हाइड्रोजन इस वाले हाइड्रोजन के साथ सी एच टू बना लेगा। क्या बना लेगा, सी एच टू बना लेगा, और आपका एन एच टू और रह जाएगा, ठीक है। क्या रह जाएगा, एन एच टू, नहीं नहीं भैया ये नहीं, ये वाला जो हाइड्रोजन बचा है वो आपका यहाँ पर आ जाएगा, ठीक है। और क्या बन जाएगा, C H two N H two. क्या बन जाएगा आपका, C H two N H two. और आपका जो इमिडाजोल है वो आपका ज्यों का त्यों रहेगा, यहाँ डबल बॉन्ड है आपका, ठीक है। तो ये C H two double bond C H double bond C single bond C H two और सी एच टू। अब ये C H two C H two convert हो गया, एक हाइड्रोजन कहाँ आ गया, यहाँ आ गया, बन गया सी एच टू प्लस आपका क्या है, साथ में एन एच टू ग्रुप लगा हुआ, तो ये क्या बन गया आपका, हिस्टामिन। क्या बन गया, हिस्टामिन बन गया, ठीक है। हिस्टाडीन से हिस्टामिन मतलब सी ओ टू बाहर और हिस्टाडीन से हिस्टामिन बन गया, और ये आपका कार्बन डाइऑक्साइड जो है बाहर निकल गया, ठीक है। क्या हो गया, carbon dioxide C double O H group से आपका बाहर निकल गया है, ठीक है। तो ये हो गया आपका डीकार्बोक्सिलेशन। क्या हो गया, डीकार्बोक्सिलेशन हो गया भाई, ठीक है, ध्यान रहेगा। अब हम बात करेंगे डी पॉइंट है आपका, कह रहा है ट्रांसमेथिलीकरण। क्या है, ट्रांसमेथिलीकरण या ट्रांसमिथाइलेशन। क्या है आपका, ट्रांसमिथाइलेशन या ट्रांसमेथिलीकरण। जैसे ट्रांस एमिनेशन हो रहा था उसी तरह से ट्रांसमेथाइलेशन भी हो जाएगा। सी एच थ्री ग्रुप एक मॉलिक्यूल से दूसरे मॉलिक्यूल पे जाके आपका लग जाएगा, ठीक है। कहाँ चला जाएगा, एक मॉलिक्यूल से दूसरे मॉलिक्यूल की ओर चला जाएगा आपका सी एच थ्री ग्रुप। तो कह रहा है इस प्रक्रिया में मैथिल ग्रुप क्या है, मैथिल ग्रुप आपका एक अमीनो ग्रुप से दूसरे अमीनो ग्रुप को स्थानांतरित हो जाता है। एक अमीनो ग्रुप से दूसरे अमीनो ग्रुप को क्या हो जाता है, स्थानांतरित हो जाता है या दूसरे अमीनो ग्रुप के आपका चला जाता है, जिससे शरीर में आवश्यक अमीनो एसिड अम्लों का संश्लेषण हो सके, जिससे क्या होता है, जो आवश्यक अमीनो एसिड होते हैं उनका फॉर्मेशन अच्छे से हो सके। तो इसके लिए क्या करता है, एक मैथिल ग्रुप क्या करता है, एक अमाइनो एसिड से दूसरे अमाइनो एसिड पर चला जाता है, ठीक है, दूसरे अमाइनो दूसरे अमाइनो ग्रुप को स्थानांतरित हो जाता है, ठीक है। जो आपका दूसरा अमाइनो ग्रुप था जिस पे लगा हुआ है उस पे ये जाके आपका जुड़ जाएगा और मुक्त हुआ मेथिल ग्रुप, ठीक है, क्या मुक्त हुआ मेथिल ग्रुप, और इसमें क्या होगा आपका मेथिल ग्रुप भी आपका कैसा हो जाएगा, मुक्त हो जाएगा, और क्लो कोलिन क्रिएटिन या अन्य अमाइनो एसिड को बनाने का काम करता है। और क्या करेगा ये, choline creatine choline क्रिए कोलिन क्रिएटिन या अन्य अमाइनो एसिड को बनाएगा, ठीक है। कौन, जो आपका मुक्त हुआ मेथिल ग्रुप है। ट्रांसमिथाइलेशन में cofactor of one carbon unit होनी चाहिए। क्या होना चाहिए, जो कोफैक्टर है वो एक कार्बन यूनिट का होना चाहिए, ठीक है। किसमें, ट्रांसमिथाइलेशन की यहाँ पर बात कर रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर अगर हम बात कर लें ट्रांसमिथाइलेशन की, किसकी, ट्रांसमिथाइलेशन की, तो ये क्या है आपका मैथियोनिन है, ठीक है। क्या है, मैथियोनिन है। तो यहाँ पर आपका ये क्या लगा हुआ है, सी एच थ्री लगा हुआ है, टू ने क्या है, सी एच थ्री। जब ये आपका सी एच थ्री क्या करेगा, इस वाले ग्रुप से या इस वाले अमीन से दूसरे वाले अमीन की तरफ ट्रांसफर होगा। क्या होगा, इस वाले अमीन से दूसरे वाले अमीन ग्रुप की तरफ ट्रांसफर होगा। तो क्या होगा, यहाँ से मान लो ये सी एच थ्री क्या हटना है, सी एच थ्री क्या होना है, हटना है, सी एच थ्री हटेगा, बॉन्ड इसका टूटेगा, ठीक है। बॉन्ड क्या होगा इसका टूटेगा। मान लो यहाँ पर क्या कैसा आ गया, प्लस का, और यहाँ पर कैसा आ गया माइनस का, तो ये हाइड्रोजन जाके यहाँ पर आप, आपका लग जाएगा, ठीक है। हाइड्रोजन आपका सल्फर के साथ में कंबाइन कर जाएगा, बाकी आपका ज्यों का त्यों रहेगा। क्या रहेगा, बाकी आपका ज्यों का त्यों रहेगा। और ये क्या होगा, जो मिथाइल ग्रुप आपका मुक्त होगा, क्या होगा, जो आपका मैथिल ग्रुप मुक्त होता है वो क्या करता है, कह रहा है मैथिल ग्रुप मुक्त हुआ मैथिल ग्रुप प्राय कोलिन या क्रिएटिन या अन्य प्रकार के अमीनो एसिड को बनाने का काम करता है। किस किस का, या तो ये कोलिन बनाएगा, क्रिएटिन या किसी अन्य प्रकार के जो है अमीनो एसिड को बनाएगा, ठीक है। कौन, ये जो आपका सी एच थ्री ग्रुप मुक्त हुआ, ठीक है। तो ये क्या हो गया आपका डीमिथाइलेशन। क्या था आपका, डीमिथाइलेशन था, ठीक है। इसमें थोड़ा सा और रह गया है, ठीक है, इसको बस केवल पढ़ना है, आपको समझना है, इसमें बहुत ज्यादा कुछ नहीं कह रहा। प्रोटीन उपापचय का नियम, प्रोटीन उपापचय का नियम, जो मेटाबॉलिज्म होता है, प्रोटीन का ऑक्सीडेशन रिडक्शन होता है या कैटाबोलिक एनाबॉलिक रिएक्शन होती है, उसका नियम क्या है वो हमें बताना है, ठीक है।
तो प्रोटीन उपापचय हार्मोन द्वारा नियंत्रित रहता है। वे प्रोटीन का जो उपापचय होता है, ठीक है, क्या होता है, प्रोटीन में जो मेटाबॉलिज्म होता है या ऑक्सीडेशन हो रहा हो या रिडक्शन हो रहा है एक ही साथ में, ठीक है, कैटाबॉलिक एनाबॉलिक रिएक्शंस इसमें होती हैं, वो किसके द्वारा नियंत्रित रहती हैं, वो हार्मोन द्वारा नियंत्रित रहती हैं, ठीक है। कह रहा है इंसुलिन अमाइनो अम्लों के क्या करता है, ऑक्सीकरण एवं बी एवं बी अमाइनीकरण को रोकता है। क्या करता है, अमाइनो एसिड का क्या करेगा, ऑक्सीकरण करेगा। मतलब इंसुलिन का काम क्या होगा, अमाइनो एसिड का तो क्या कर देगा भाई, ऑक्सीडेशन कर देगा, और जो क्या करेगा, बी अमाइनीकरण यानी कि जो NH2 ग्रुप है उसको निकालने से रोकता है। क्या करता है, बी अमाइनीकरण की क्रिया को ये रोकता है, ठीक है, इंसुलिन। तथा कोशिकाओं में प्रोटीन संचय को प्रोत्साहन करता है, और ये चाहता है कि जो कोशिकाएं हैं उनमें प्रोटीन स्टोर हो जाए, ठीक है, प्रोटीन क्या हो जाए उनमें स्टोर हो जाए, या प्रोटीन का संचय जो है उनमें हो जाए, ठीक है, सही दिख रहा है। चलिए, प्रोटीन का क्या हो जाए उनमें प्रोत्साहन करता है, यानी कि प्रोटीन उनमें संचय हो जाए। कह रहा है एड्रीनल कॉर्टेक्स से उत्पन्न ग्लूको ग्लूकोकॉर्टिकॉइड्स कोशिकाओं में संचित प्रोटीन को बीआमीकरण बी अमाइनीकरण के लिए बी अमाइनीकरण के लिए हार्मोन क्या होता है आपका, ग्लूकोकॉर्टिकॉइड स्राव के स्राव को उत्प्रेरित करते हैं, ठीक है। अब ये क्या कह रहा है, कह रहा है जो आपका एड्रीनल कॉर्टेक्स से उत्पन्न होता है क्या, ग्लूकोकॉर्टिकॉइड्स, ग्लूकोकॉर्टिकॉइड्स ये भी क्या है आपके एक हार्मोन है, कोशिकाओं में संचित प्रोटीन को बी एम बी अमाइनीकरण क्या करता है, ये भी बी अमाइनीकरण के लिए हार्मोन क्या करता है, हार्मोन आपका ग्लूको ग्लूकोकॉर्टिकॉइड के स्राव को उत्प्रेरित करता है, यानी कि ये इसके उत्प्रेरण को क्या कर देता है, बढ़ा देता है। क्या कर देता है, ग्लूकोकॉर्टिकॉइड के सेक्रेशन को बढ़ा देता है। तथा वृद्धि हार्मोन कोशिकाओं एवं ऊतकों में प्रोटीन के संचयन को प्रोत्साहन करता है। क्या करता है, जो आपके ग्रोथ हार्मोन होते हैं कोशिकाओं और ऊतकों में इनके संचयन को क्या करता है, प्रोत्साहन करता है, यानी कि इनका संचय उसमें करवाता है। प्रोटीन सिंथेसिस और degradation closely in vivo regulate होता है। ये दोनों कैसे होते हैं, एक दूसरे के क्लोजली होते हैं और एक समान होते हैं। कह रहा है और इस पर इस पर आपका फिजियोलॉजिकल और पैथो फिजियोलॉजिकल और पैथोफिजियो फिजियोलॉजिकल एलो है, ठीक है, पैथोफिजियोलॉजिकल कंडीशंस का असर होता है, इन पर दोनों कंडीशंस का असर होता है, ठीक है, फिजियोलॉजिकल और आपका पैथोफिजियोलॉजिकल, ठीक है, दोनों कंडीशंस या दोनों क्रियाओं का इस पर आपको असर देखने को मिलता है, ठीक है। तो ये तो था आपका प्रोटीन का उपापचय, क्या था, प्रोटीन का उपापचय था, ठीक है। तो बने रहिए हमारे साथ, मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching and share the video to your student friends.